हालो दोस्त, RRC Group D Level 1 एक्जाम में Medical Unfit का अपील जारी हो गया है, लेकिन पता ही नहीं है अंदर अंदर क्या चल रहा है, विदारती परसान है, क्योंकि कोई लीस्ट नहीं केवल अपील करने की बात की गई है, तो देखिए परदर्शिता तो ऐसी होती है, जिसमें सब कुछ सा परदन रेल्वे में आपकी रिजल्ट बाद में आई थी, लेकिन अभी भी कंडिडेट का पैनल में सामिल क्वितने की इस कम्मुनिटी के आये हैं, कुछ डिटेल नहीं आया है, कि वह लोगीन करके कंडिडेट देख सकता है, तो ये कौन सी परदर्शिता है, ये सही नहीं में और सिगनल डिपार्टमेंट से और रिजाइन भी इसी जाल कर दिये, यानि सत्रा चार ते इसको, तो आप समझ सकते हैं कि क्या इसू है, लेबल वन में एक तो इतने दिन बाद ज्वाइनिंग हो रहा है, और उसके बाद पंदरा पांच कोरी लिविंग भी हो गया, या इसको नोटिस नमबर 12 दिया है, नाम और साथ में लिखाए, अनफिट कंडिडेट फोर इंस्ट्रक्शन फोर इमेडिकल अपील, अनफिट कौन है, किसी को नहीं पता, या तो कंडिडेट को इमेल पे आया होगा, या फोन पे आया होगा, या लोगिन करने के बाद मालूम चलेगा, यानि ये सारी चीज़े पबलीक में होनी चाहिए थी, वो अनफिट लिस्ट नहीं आया, जनरली बताया जाता है कि इन कंडिडेटों का ये मेडिकल है, इनको अपील करने का मौका एक मंत का मिलता है, यहां नहीं है, फिर भी कंडिडेट अपना इमेल, अपनी फो चाहिए यानि जो आप 17 वाले की जो रूल है, उसके हिसाब से आगे की प्रोसेस के लिए अपील करने के लिए दिया जाता है, जनरली अपील करने के लिए वन मंत होता है, वन मंत का टाइम दिया जाता है, जिसमें आपको डॉक्टर के सट्पिकेट बगेरा ये सारा प्रोसेस लिखा हुआ है, इन क्लोजर में लेके सारा इंस्ट्रक्शन आप पल लिजेगा, मैं एक एक चीज नहीं पढ़ूँगा, साथ में आपको एक हजार का डीडी जो रर्सी के नाम से पेबल होना चाहिए, हेड़ क्वार्टर, चर्जगेट, मुंबई वाले डवलू ये सारा चीज़े दिया हुआ है, एक किस के लिए है, पता ही नहीं है, कौन से कंडिडेट इसमें भाग लेंगे, एन एक तो पर फर्मा है, एन एक बी, डॉक्टर लिख के देंगे, मेडिकल सर्टिफिकेट वो है, दुनों को आपको बना के ले जाना है, और आगे फिर इस रिकूर्मेंट सेल, पारसेल डिपो, अलिवाई, प्रेमजी मार्क, ग्रांट रोड इस्ट, मुंबई भेजना है, तो ये ध्यान दीजेगा, ये अपील के लिए है, लेकिन कौन सा कंडिडेट अपील करें, उन्हें खुद नहीं पता है, तो इसके लिए हो सकता है, अभी बाद में डिटेल आए, या आपको जो मैं ने बोला, इमेल पे आ गया होगा, या आपके बाइफोन के स्मिस में आ गया होगा, या आपको ये लोग इन करने के बाद दिखता हो, यानि ये चारों पोजिशन में से कोई एक हो सकती है, लेकिन सही नहीं है, वेप साइट पे रहता, तो साथ के साथ सभी रहता हो, सब लोग देखते हैं, थैंक यू, धन्यवाद,